हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। दोस्तों, Bihar Daroga 75 दिन के दूसरा दिन जो है आज है। आज हम लोग हिस्ट्री में पढ़ेंगे सिंधु घाटी की सभ्यता। कल हम लोगों ने पढ़ा था महत्वपूर्ण पुस्तकें, ऐतिहासिक पुस्तकें जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। इस चैप्टर से भी आपका एक आध प्रश्न जरूर निकल जाता है, ठीक है। तो इसे आप जरूर तैयार करें, नोट्स को बनाएं और उस जगह पर कुछ खाली पेज को भी छोड़ें कि आगे आपको नया कोई पॉइंट मिलता है किसी बुक में, किसी सेट में, तो उसको वहाँ पे आप इस चैप्टर से संबंधित जो प्रश्न बनते हैं उसको आगे ऐड कर सकें। दोस्तों, यदि आपने डे वन के क्लास को, सभी सब्जेक्ट के क्लास को नहीं देखा है तो उसे जाके आप जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं Bihar Daroga 75 दिन सीरीज का दूसरा दिन। तो अपना टॉपिक है Sindhu Ghati sabhyata। जानते हैं इसके बारे में। देखिए, मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी वो दजला और फरात नदी के किनारे स्थित था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पूछ लेगा कि मेसोपोटामिया की सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई, तो दजला फरात। मिस्र की सभ्यता नील के किनारे, ठीक है। चीन का सभ्यता जो था ये हांग हो, इसे पीली नदी भी कहते हैं, के किनारे स्थित था। और सिंधु घाटी की सभ्यता तो नाम से ही स्पष्ट है, Sindhu Ghati sabhyata। तो ध्यान रखना है इन चारों सभ्यताओं को, मेसोपोटामिया दजला फरात, मिस्र नील, चीन की सभ्यता हांगहो और सिंधु तो सिंधु नदी के किनारे स्थित था, ठीक है। अब सिंधु सभ्यता की लिपि के बारे में कुछ चीज जान लेते हैं। देखिए, सिंधु सभ्यता की लिपि जो है ये भावचित्रात्मक थी, ठीक है, जो कि दाएं से बाएं लिखा जाता था। इस लिपि को बुस्ट्रोफेडन लिपि भी कहा जाता है। ये एग्जाम में पूछा गया है आपका, ठीक है। बुस्ट्रोफेडन लिपि किस सभ्यता को कहा जाता है, किस सभ्यता की लिपि को कहा जाता है। इसी तरह से आपको मेसोपोटामिया, मिस्र, चीन, Sindhu Ghati sabhyata दे देगा, तो ध्यान रखना है। सिंधु घाटी की सभ्यता की जो लिपि थी ये तो पहले भावचित्रात्मक थी, दाएं से बाएं लिखी जाती थी और इसे बुस्ट्रोफेडन लिपि भी कहा जाता है। इस लिपि का, इस सभ्यता की लिपि का साक्ष्य जो है हड़प्पा के कब्रिस्तान एच से मिला है, ध्यान रखना है। कहाँ से मिला है? हड़प्पा में कब्रिस्तान है, उसका आकार जो है कुछ इस प्रकार है कब्रिस्तान का, ठीक है, तो इसलिए इसका नाम हो गया कब्रिस्तान एच, ध्यान रखें। आगे कहता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में या हड़प्पा में सर्वाधिक अक्षर जो मिला है ये उल्टा यू आकार के मिला है, ध्यान रखिएगा। कौन सा अक्षर सर्वाधिक मिला है? तो उल्टा यू।
अगर बात करें तो धौलावीरा से सूचना पट मिला है, ठीक है। सूचना पट जो रहता है वो कहाँ से मिला है? धौलावीरा से। सबसे बड़ी बात है कि सिंधु घाटी की सभ्यता की लिपि को अब तक जो है पढ़ा नहीं जा सका है, अब तक कोई इसको पढ़ नहीं पाया है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का जो सीमा विस्तार है ये किस प्रकार से है। बात करें अगर इसकी उत्तरी सीमा की तो ये है मांडा जम्मू कश्मीर में। ध्यान रखिएगा नदी पूछ लेता है किस नदी के किनारे है, तो मांडा जम्मू कश्मीर चेनाब नदी। दक्षिणी सीमा की बात करें तो ये है दैमाबाद महाराष्ट्र में। दैमाबाद कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। कौन सा नदी? प्रवरा नदी, ठीक है। अगर बात करें पश्चिमी छोर की तो ये है आपका बलूचिस्तान दश्क नदी, ठीक है। और पूर्वी सीमा जो है ये आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश हिंडन नदी। ध्यान रखिएगा आलमगीरपुर किस नदी के किनारे है? हिंडन, यूपी, ठीक है। तो उत्तरी हो गया मांडा चनाब, दक्षिणी दैमाबाद महाराष्ट्र प्रवरा नदी, पश्चिमी हो गया आपका बलूचिस्तान और पूर्वी आलमगीरपुर हिंडन नदी। अगर पूछ ले कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी सीमा, सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, तो इसका नाम है मुंडीगॉक, सबसे उत्तरी है और ये अफगानिस्तान में है, ध्यान रखना है। मुख्यतः ये ही पूछा जाता है, लेकिन अगर कभी पूछ ले कि सबसे उत्तरी सीमा तो ये मुंडीगॉक है अफगानिस्तान में। अब देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख प्रजाति, तो ये था देखिए प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, भूमध्य सागरीय, अल्पाइन, मंगोलियन, ये प्रमुख चार प्रकार की प्रजाति है। इनमें जो है भूमध्य सागरीय या द्रविड़ को सैंधव सभ्यता का निर्माता माना जाता है। किस प्रजाति को सैंधव सभ्यता का निर्माता माना जाता है? तो भूमध्य सागरीय या द्रविड़ को। चलिए आगे देखते हैं। अब जानेंगे कि इस सभ्यता के बारे में जानकारी कैसी हुई। तो देखिए सबसे पहले ये क्वेश्चन पूछा गया आपका, सबसे पहले 1826 में चार्ल्स मैसन ने जो है प्राचीनतम नगर हड़प्पा की बात कही थी। सर्वप्रथम किसने? चार्ल्स मैसन ने। कब? 1826 में। फिर जो है हड़प्पा के टीलों का सर्वेक्षण ए कनिंघम ने किया था। ध्यान रखिएगा हड़प्पा के टीलों का सर्वेक्षण किसने किया था? ए कनिंघम ने, ठीक है। नेक्स्ट है 1856 में कराची से लाहौर रेलवे लाइन बिछाने के क्रम में हड़प्पा से ईंटें निकली थी। जब रेलवे लाइन बिछाया जा रहा था कराची से लाहौर तक में, तो उसी समय हड़प्पा से ईंटें निकली।
अब देखिए, लॉर्ड कर्जन ने भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की थी। ये क्वेश्चन हिस्ट्री में कई दफा पूछा गया है कि भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना किसने की थी? लॉर्ड कर्जन ने, जिसके इस विभाग के निर्देशक जॉन मार्शल थे। ध्यान रखिएगा, निर्देशक कौन थे? John Marshall. अब देखिए, जॉन मार्शल के निर्देशन में ही 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की थी। दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाएगा कि किसके निर्देशन में दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की, तो जॉन मार्शल की। ठीक है, किस वर्ष की? 1921 में। तो ये इस तरह से हड़प्पा सभ्यता का उद्भव हुआ। सबसे पहले 1826 में चार्ल्स मैसन ने बताया, ए कनिंघम ने जो है टीलों का सर्वेक्षण किया। जब रेलवे लाइन बिछाया जा रहा था तो हड़प्पा से ईंट निकला। कर्जन ने जो है पुरातत्व विभाग की स्थापना की, जिसका निर्देशक जॉन मार्शल था। इसी के निर्देशन में जो है 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की। ठीक है, अब देख लेते हैं कालक्रम। जॉन मार्शल के अनुसार जो कालक्रम है ये 3250 से 2750 है, लेकिन अगर रेडियो कार्बन पद्धति के अनुसार बात की जाए तो 2300 से 1750, ये ज़्यादा मान्य है, 2300 से 1750। ठीक है, अब जानते हैं हड़प्पा के बारे में। देखिए, हड़प्पा की खोज हम लोगों ने पढ़ा 1921 में राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। ठीक है, हड़प्पा पाकिस्तान पंजाब प्रांत के मोंटागोमरी जिले में है, वर्तमान में इसका नाम साहिवाल है। ठीक है, किस प्रांत में है हड़प्पा? तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में, जिला साहिवाल या मोंटागोमरी। किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये जो है रावी नदी के किनारे स्थित है, हड़प्पा रावी। ठीक है, और अगर पूछे हड़प्पा के निर्देशक कौन थे, तो जॉन मार्शल। इन्हीं के निर्देशन में 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज कर दी थी। ठीक है, देखिए हड़प्पा जो है ये दो नगरों में विभाजित था, एक था आपका पूर्वी टीला, दूसरा पश्चिमी टीला। ठीक है, पूर्वी टीले को नगर टीला कहा जाता था। देखिए ये सब क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, अच्छे एग्जाम में पूछा गया है। नगर टीला किसे कहते थे? तो पूर्वी टीला को। और पश्चिमी टीला को क्या कहा जाता था? तो दुर्ग टीला कहा जाता था। पश्चिमी टीला को दुर्ग टीला कहा जाता था, ध्यान रखना है। दुर्ग टीला पश्चिमी, दुर्ग पश्चिमी, नगर पूर्वी। ठीक है, मार्टिन व्हीलर ने दुर्ग टीला को माउंट एबी कहा है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दुर्ग टीला को किसने माउंट एबी नाम दिया? तो मार्टिन व्हीलर ने, ध्यान रखना है। पूरब में आप जाइएगा तो नगर चले जाइएगा, पूरब दिशा में अगर बढ़ेंगे तो नगर चले जाएंगे, अब पश्चिम में जाएंगे तो दुर्गा मंदिर मिलेगा, दुर्ग मंदिर, ऐसे याद रख लीजिए आप। चलिए आगे देखते हैं। कहता है कि ऋग्वेद में हड़प्पा को हरियूपिया कहा गया है। क्या कहा गया? हरियूपिया। कब्रिस्तान एच से सैंधव लिपि का साक्ष्य मिला, जो कि हम लोगों ने पहले ही पढ़ा था। कब्रिस्तान एच देखिए इस प्रकार की आकृति जो है बनी हुई थी, इसलिए इसका नाम जो है कब्रिस्तान एच पड़ गया। हड़प्पा सभ्यता की अगर बात करें तो इसमें देखिए मकानों के दरवाजे एक दूसरे के सामने गलियों में खुलता था। ध्यान रखिए, एक दूसरे के सामने गलियों में खुलता था। केवल लोथल एकमात्र ऐसा स्थल है जिसमें घरों के दरवाजे मुख्य सड़क पर खुलते थे। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में इस तरह का प्रश्न पूछ लिया जाता है, ठीक है, ध्यान रखना है। बाकी जो घर, जैसे इस घर का और इस घर का दरवाजा आमने सामने खुल रहा है, मुख्य सड़क कहीं और है इधर, लेकिन लोथल एक ऐसा शहर था जिसमें कि दरवाजा जो है मुख्य सड़क की तरफ खुलता था। और इसके अलावा अगर बात करें, धौलावीरा एकमात्र ऐसा नगर था जो तीन भागों में बटा हुआ था, ठीक है, ये भी फैक्ट आप ध्यान में रखें। अब मोहर की बात करें तो देखिए मोहरों का निर्माण किससे होता था, ये सवाल कई दफा पूछा गया। तो सिलखड़ी से भी होता था सबसे ज्यादा, फिर चांदी, कैल्साइट, इन सभी चीजों से हड़प्पा में मोहरों का निर्माण होता था, ठीक है। सर्वाधिक जो मोहर मिली है ये वर्गाकार आकार की मिली है। कैसी मिली है? वर्गाकार। और ध्यान रखना है सबसे ज्यादा अभिलेख युक्त मोहर हड़प्पा से मिला है, अभिलेख युक्त है ना, जैसे इस पे कुछ लेख लिखा हुआ है, तो इस तरह का मोहर सबसे ज्यादा मिला है हड़प्पा से। लेकिन सर्वाधिक मोहर कहाँ से मिला है? तो ये मिला है मोहनजोदड़ो से। क्लियर है? अभिलेख युक्त मोहर मिला है हड़प्पा से, केवल मोहर मिला है मोहनजोदड़ो से, ध्यान रखना। हड़प्पा देख लिए, अब देख रहे हैं हम लोग मोहनजोदड़ो। देखिए मोहनजोदड़ो को क्या कहा जाता है? तो इसे मृतक का टीला कहा जाता है, माउंट ऑफ डेड। मोहनजोदड़ो को क्या कहते हैं? मृतक का टीला। इसकी खोज 1922 में राखल दास बनर्जी ने की थी, ध्यान रखना। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? राखल दास बनर्जी ने। कब? 1922 में, ठीक है। ये कहाँ स्थित है? तो ये भी सिंध प्रांत के लरकाना जिले में है। कहाँ पर है? सिंध प्रांत के लरकाना जिले में। हड़प्पा कहाँ पर था? तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मोंटागोमरी या साहिवाल जिले में। और हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित था। मोहनजोदड़ो जो है ये सिंधु नदी के किनारे स्थित है। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे? सिंधु।
मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत जो है ये है अन्नागार, ठीक है, ध्यान रखना है। अगर बात कर लिया जाए मोहनजोदड़ो का सर्वाधिक जो है सार्वजनिक स्थल कौन सा था जो कि सबसे बड़ा था, तो सर्वाधिक सबसे बड़ा सार्वजनिक स्थल स्नानागार था, ठीक है। मातृदेवी की मृण मूर्तियां कहाँ से प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदड़ो से ही मातृदेवी की मृण मूर्तियां प्राप्त हुई है। इसके अलावा नृत्य करती हुई बालिका कांसे की मूर्ति ये भी मोहनजोदड़ो से ही मिला है। देखिए क्या क्या मिला है ये सब पूछ लेता है कि ये वस्तु कहाँ से मिला। फिर देखिए मंगोलियन पुजारी दाढ़ी मूछ युक्त मानव की मूर्ति भी मोहनजोदड़ो से मिली है। ये फोटो आपको एनसीईआरटी में आपने बहुत बार देखा होगा, ठीक है। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो मोहनजोदड़ो से पशुपतिनाथ या आदतम शिव की मूर्ति मिली है, ठीक है। इसके चारों ओर जो है हाथी, भैंसा, हिरन, गेंडा, व्याघ्र ये सब जो है विद्यमान है। तो मिला क्या क्या मोहनजोदड़ो से, ये ज़्यादा जरूरी है। तो मातृदेवी की मृण मूर्तियाँ, नृत्य करती हुई बालिका की कांसे की मूर्ति, दाढ़ी युक्त मंगोलियन पुजारी, पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली है। और इस पशुपतिनाथ की मूर्ति के चारों ओर कौन कौन सा जो है विराजमान है ये जरूर ध्यान में रखना है, पूछ लेता है कौन नहीं है। तो हाथी, भैंसा, हिरन, गेंडा, व्याघ्र ये सब विराजमान है। चलिए अब आगे देखते हैं। कहता है कि कपास की खेती करने का श्रेय जो है ये Sindhu Ghati sabhyata के लोगों को ही जाता है। सर्वप्रथम कपास की खेती इसी सभ्यता में शुरू हुई और यूनानी लोग कपास को सिंडन कहते थे। यूनानियों ने कपास को क्या नाम दिया? सिंडन, ठीक है। तो हड़प्पा देख लिया हम लोगों ने, मोहनजोदड़ो देख लिया, अब देखते हैं चान्हूदड़ो। ये देखिए ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में ये भी स्थित है, ठीक है। इसकी खोज जो है 1930 में एनजी मजुमदार ने की थी। अब देखिए हड़प्पा की खोज और मोहनजोदड़ो की खोज काफी कॉमन क्वेश्चन हो गया। अब इस तरह के स्थलों के खोजदार कौन है ये पूछ लिया जाता है, तो उसे आप स्किप ना करें, ये ना सोचें कि ये नहीं पूछा जाता है केवल दयाराम साहनी और राखल दास बनर्जी जी नहीं, अब थोड़ा सभी कुछ भी पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखें। चन्हूदड़ो की खोज किसने की? 1930 में एनजी मजुमदार ने की थी, ठीक है। चलिए अगर आपसे पूछ ले पूछ ले क्या, ये तो एग्जाम में पूछा गया है कि चन्हूदड़ो का उत्खनन जो है ये किसके निर्देशन में हुआ था, तो ध्यान रखिएगा अर्नेस्ट अर्नेस्ट मैके के द्वारा चन्हूदड़ो का उत्खनन किया गया था, ठीक है, खोज 1930 में एनजी मजुमदार ने, उत्खनन अर्नेस्ट मैकी। और ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो सिंधु नदी के किनारे यह स्थित है। ठीक है, फिर से देख लीजिए, हड़प्पा रावी, मोहनजोदड़ो सिंधु, चान्हूदड़ो भी सिंधु। ठीक है, हड़प्पा की खोज जो है 1921 में की थी दयाराम साहनी ने। मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में राखल दास बनर्जी, चन्हूदड़ो की खोज 1930 में एनजी मजुमदार। ठीक है, देखिए चन्हूदड़ो एक औद्योगिक नगर था। यहाँ से क्या क्या मिला? तो मनके बनाने का कारखाना, स्याही दवात, लिपस्टिक, हाथी का खिलौना, ये सब जो है चन्हूदड़ो से मिला है। ध्यान रखिएगा, चन्हूदड़ो एक ऐसा स्थल है जहां से दुर्ग का साक्ष्य नहीं मिला है। ठीक है ना, ये पूछ लेता है कि किस स्थल से दुर्ग का साक्ष्य नहीं मिला है, तो वो था चन्हूदड़ो से। उसके बाद एक और क्वेश्चन ये बहुत पूछा जा रहा है आजकल कि वक्राकार ईंटों का साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो ये मिला है चान्हूदड़ो से। क्लियर है, चलिए आगे देखते हैं। लोथल, देखिए लोथल गुजरात में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। ये क्वेश्चन आपका बिहार दरोगा में पिछली बार पूछा गया था, मतलब इस जिसका भी मेंस हो रहा है। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? तो भोगवा, कहाँ पर है? गुजरात में। इसकी खोज किसने की थी? तो देखिए लोथल की खोज रंगनाथ राव ने की थी। ठीक है, रंगनाथ राव ने खोज किसकी की? लोथल की। लोथल भी एक औद्योगिक नगर था। यहां से बाट माप तौल के पैमानों का साक्ष्य मिला है। ठीक है, माप की इकाई सोलह के अनुपात में होती थी, तो ये ध्यान रखिएगा, बाट माप तौल का इकाई कहाँ से मिला है? लोथल से। लोथल किस नदी के किनारे? भोगवा। कहाँ पर? गुजरात में। खोज कौन किया? रंगनाथ राव ने। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखिए कि लोथल से युगल शवाधान का साक्ष्य मिला है। ठीक है, जोड़ा में युगल शवाधान का साक्ष्य कहाँ से मिला है? लोथल से। और लोथल जो है ये सैंधव सभ्यता का बंदरगाह था। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया, सैंधव सभ्यता का बंदरगाह था कौन सा स्थान? तो लोथल। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। कहता है कि चावल का प्रथम साक्ष्य ये भी लोथल से ही मिला है। चावल का पहला साक्ष्य कहाँ से मिला है? लोथल से। और लोथल को लघु हड़प्पा भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, देखिए आपसे पूछ लेगा कि निम्न में से किस सैंधव स्थान को लघु हड़प्पा कहा जाता है, तो ध्यान रखना है क्या? लोथल को।
ठीक है, यहाँ से देखिए क्या क्या मिला है। तो घोड़े की मृण मूर्तियां, पंचतंत्र की चालाक लोमड़ी, हवन कुंड का साक्ष्य, ये सब जो है लोथल से मिला है। और चावल का पहला साक्ष्य भी लोथल से मिला है। खोज किया था रंगनाथ राव। ये है गुजरात के भोगवा नदी के किनारे स्थित है। लोथल एक बंदरगाह था, युगल समाधान यहीं से मिला है। तो इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लिए लोथल के बारे में, इससे बाहर इससे प्रश्न नहीं निकलेगा। अगला जो अपना जगह है ये है बनावली। तो बनावली देखिए कहाँ स्थित है, तो बनावली सबसे पहले जान लीजिए हरियाणा में घग्गर नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, किस नदी के किनारे? बनावली घग्गर। बनावली की खोज की अगर बात की जाए तो इसकी खोज, इसका जो खोजकर्ता है ये है आर एस बिस्ट। बनावली का खोज किसने किया था? आर एस बिस्ट ने, ध्यान रखिएगा। एन जी मजुमदार, ठीक है, दयाराम साहनी, राखाल दास बनर्जी, किसके खोजकर्ता कौन है ये आपको ध्यान में रखना है। रंगनाथ राव, ठीक है। बनावली की खोज आर एस बिस्ट ने की थी। और बनावली कहाँ पर है? तो हरियाणा में है। अभी हम लोगों ने देखा घग्गर नदी के किनारे। मिट्टी का बना हल ये बनावली से मिला, ये कई दफा क्वेश्चन पूछा गया है। मिट्टी का बना हल कहाँ से मिला है? तो ध्यान रखना है ये मिला है बनावली से, ठीक है। और यहाँ पर जो है बनावली में नाली व्यवस्था का अभाव था। हड़प्पा सभ्यता में जो है ड्रेनेज सिस्टम काफी जो है डेवलप था। नाली वगैरह, सड़कें वगैरह सीधी समानांतर होती थी, एक दूसरे को नब्बे के कोण पर काटती थी। लेकिन ये जो बनावली है यहाँ नाली वगैरह का अभाव था, ध्यान रखना है। अगला जो है अपना जगह ये है कालीबंगा। कालीबंगा की खोज देखिए ए घोष ने की थी, ए घोष, ध्यान रखें आप। और ये जो है ये भी घग्गर नदी के किनारे स्थित है। इसका उत्खनन किसने किया ये याद रखना है। देखिए कालीबंगा का उत्खनन बीबी लाल एवं बी के थापर ने की थी। कालीबंगा का उत्खनन किसने किया? बीबी लाल और बी के थापर ने, ठीक है। देखिए ए ऐसे ही अगर देखा जाए तो ट्रिक के रूप में देखिए एक कोई ए घोष कोई है, घोष बाबू हैं, ठीक है। इनको वाइफ ने, बीबी ने थापर मारा तो उससे क्या हो गए, ये लाल हो गए, ध्यान रखना, ठीक है। ए घोष की जो पत्नी है, यहाँ लिखा है कालीबंगा पत्नी है, इन्होंने क्या मारा, थापर, जिससे ये ए घोष बाबू लाल हो गए, याद रहेगा। देखिए कालीबंगा का अर्थ अगर पूछ ले तो ये होता है काले रंग की चूड़ियां। कालीबंगा का अर्थ क्या होता है? काले रंग की चूड़ियां। एग्जाम में पूछा गया ये सब क्वेश्चन। कालीबंगा का अर्थ क्या है? जुते हुए खेत का साक्ष्य कालीबंगा से मिला है। जुते हुए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? कालीबंगा से मिला है। बेलनाकार मोहर, देखिए इंपॉर्टेंट, वर्गाकार हम लोगों ने देखा था, यहाँ है बेलनाकार मोहर का साक्ष्य भी जो है कालीबंगा से मिला है, ध्यान रखना है। इसके अलावा अक्सर पक्के ईंटों का प्रयोग होता था, लेकिन कच्चे ईंट के मकान, इसका साक्ष्य भी कालीबंगा से मिला है। ये सब पूछ लेगा आपको कि बेलनाकार मोहर का साक्ष्य कहाँ से मिला है, कच्चे ईंटों के मकान का साक्ष्य कहाँ से मिला है, काले रंग की चूड़ियों का अर्थ क्या होता है, जुते हुए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो ध्यान रखना है। अगर अब बात की जाए तो विश्व के प्रथम भूकंप का साक्ष्य भी कालीबंगा से मिला, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। सवाल बन सकता है कि विश्व के प्रथम भूकंप का साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो कालीबंगा से मिला है, ध्यान रखना है। कालीबंगा को दीनहीन बस्ती या गरीबों की बस्ती भी कहा जाता है। आगे देखते हैं दोस्तों, सुरकोटडा, ये देखिए कहाँ है, तो ये गुजरात के कच्छ के रण में स्थित है। सुरकोटडा गुजरात के कच्छ के रण में स्थित है। इसकी खोज किसने की थी, तो ये इंपॉर्टेंट, इसकी खोज की थी जगपति जोशी ने। देखिए कोट डाल लिए किसने, जगपति बाबू ने कोट डाला, माने कोट पहने और काफी जोश में दिख रहे थे, ठीक है। सुरकोटडा जगपति जोशी। यहां से देखिए क्या मिला है, ये एग्जाम में पूछा गया है, तो घोड़े के अस्थि का साक्ष्य जो है यहां से मिला है, ठीक है। फिर कहता है कि सैंधव सभ्यता के विनाश का साक्ष्य भी सुरकोटडा से मिला है, ये इंपॉर्टेंट। देखिए भूकंप का साक्ष्य कहाँ से मिला, तो वो हम लोगों ने देखा। यहाँ कह रहा है कि सैंधव घाटी सभ्यता के विनाश का साक्ष्य सुरकोटडा से मिला है, ठीक है। ये ध्यान रखना है, सैंधव सभ्यता जो थी ये मातृसत्तात्मक थी, ठीक है, क्योंकि यहाँ से जो है मृण मूर्तियां, महिलाओं की मूर्तियां ज्यादा पाई गई है, उसी के हिसाब से ये अनुमान लगाया जाता है कि सैंधव घाटी सभ्यता जो है मातृसत्तात्मक थी। आगे देखते हैं रोपड़, तो रोपड़ कहाँ है, ये पंजाब में सतलज नदी के किनारे स्थित है। पंजाब में सतलज नदी के किनारे स्थित है क्या, रोपड़। आगे देखिए, रोपड़ की खोज बीबी लाल ने की थी, ठीक है। रोपड़ की खोज किसने की थी, बीबी लाल ने। और यही बीबी लाल जो है ये कालीबंगा में हम लोगों ने देखा था कि तो किसको, एक होश को मारा बीबी लाल ने थापड़, मतलब तो थापड़ से हो गया बी के थापड़। यहाँ ध्यान रखिए रोपड़ की खोज बीबी लाल ने की थी। और इसका उत्खनन जो है किसने किया था, यज्ञदत्त शर्मा ने। पूछ लेगा अगर आपसे क्वेश्चन कि रोपड़ का उत्खनन किसने किया था, तो ध्यान रखिए यज्ञदत्त शर्मा ने।
फिर ध्यान रखें, रोपड़ जो है स्वतंत्र भारत का पहला उत्खनित क्षेत्र है। कितना अच्छा क्वेश्चन बन सकता है कि स्वतंत्र भारत का प्रथम उत्खनित क्षेत्र, तो वो है रोपड़। मानव के साथ कुत्ते का शवाधान रोपड़ से मिला है, ये भी ध्यान में रखें, इंपॉर्टेंट है। मानव के साथ कुत्ते का शवाधान का साक्ष्य कहाँ से मिला है? रोपड़ से। अगला जो है अपना स्थल ये है धौलावीरा, तो ध्यान रखिए धौलावीरा कहाँ है? ये गुजरात में, लोथल गुजरात में, भोगवा नदी के किनारे। ऐसे ही इसको दोहराते जाना है। धौलावीरा की खोज किसने की थी? तो जगपति जोशी, जोशी ने की थी, ठीक है। धौलावीरा का उत्खनन आर एस बिष्ट ने ही किया था। ये दो चार ही व्यक्ति हैं, इनके नाम में ही अलग-अलग आपको स्थल में इनके नाम मिलते हैं। एक बार इसको आप अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा तो फिर कभी नहीं भूलिएगा, लेकिन स्किप नहीं करना है। कहता है धौलावीरा सैंधव सभ्यता का सबसे सुंदर नगर माना जाता है। सबसे सुंदर नगर सैंधव सभ्यता का कौन सा स्थल माना जाता है? धौलावीरा। दीनहीन बस्ती कालीबंगा। ऐसे ही सवाल आपसे पूछेगा। विश्व के प्राचीनतम स्टेडियम का साक्ष्य जो है ये धौलावीरा से मिला है। ये सवाल आपका पूछा गया, प्राचीनतम स्टेडियम का साक्ष्य कहाँ से मिला है? धौलावीरा से, ठीक है। और धौलावीरा में जो है जल प्रबंधन का ये सबसे बेहतर उदाहरण था, ठीक है। और अब ये हम लोगों ने पहले ही पढ़ा, सूचना पट का साक्ष्य भी जो है हमें धौलावीरा से ही मिला है, ठीक है दोस्तों। तो ये सैंधव घाटी सभ्यता पूरे रूप से डिटेल में समाप्त हो गया। सारे फैक्ट जो है किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, इन सभी को आप अच्छे से तैयार करें। इसके अलावा देख लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है। कहता है कि भारत में चांदी की उपलब्धता का प्राचीनतम साक्ष्य हड़प्पा से मिला है, ठीक है। पूछ ले चांदी की उपलब्धता का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो हड़प्पा सभ्यता से। सिंधु सभ्यता को आर्यों से, आर्यों से पूर्व की सभ्यता रखने का कारण क्या है? तो मृदभांड है। सारा एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। सिंधु सभ्यता कैसी थी? नगरीय हम लोगों ने देखा था, सड़कें जो है एक दूसरे को समानांतर नब्बे पे काटती थी। फिर कहता है कि सिंह युग देवता की मुहर कहाँ से मिली है? तो सिंह युग युक्त देवता की जो मुहर है ये कालीबंगा से मिली है, ठीक है। हाँ, आगे देखते हैं। मानव समाज विलक्षण है क्योंकि वह मुख्यतः आश्रित होता है संस्कृति पर। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरास्थल ये राखी गढ़ी है। अगला है लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित करने वाली जो प्राचीन सभ्यता थी ये है सुमेरिया सभ्यता। और धौलावीरा तीन नगरों में विभाजित था। ये सारा फैक्ट हम लोगों ने पीछे पढ़ लिया है। उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आएगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।